देख्प्रेशन x2 plus 2 x plus 1 divided by x2 plus 2 x plus 7 lies in the interval and x belongs to the real x real को belong कर रहा है तो इस expression की value क्या होगी वो अपने को find out करना है basically इस quantity की range अपने को find out करना है अगर मैं यह quantity देखोती है क्या के बना है divided by den括or में कैया भना है x squared plus 2 x plus 7 ठीक अब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ अगर आपन देखे तो इसको अपन लिख सकते है x square plus 2 x plus 7 minus 6 लिख सकते है plus 1 को अपन क्या लिख देया plus 7 minus 6 divided by denominator में कैyas था अब आपने पास x square plus 2 x plus 7 अब अगर मैं इसको simplify करो प्लस 2x प्लस 7 यहां पर इसकी वैली होगी अगर मैं फ्रस्ट कॉंटिटी को डिवाइड करना तो इसकी वैली तो वन होगी ठीक है यह आगया 1-6 अपने को फाइंड आट करना ठीक है अब मैं यहां से अगर मैं इसकी रेंज की बात करो तो अपने को अगर इस कॉंटिटी की रेंज आ गई तो अपन ओवर रेंज बता सकते हैं अब मैं इसका इसका डिनोमेटर वह है अपने पास x 16-20 यह less than 0 आ गया ठीक और coefficient of x square अगर पर देखे हैं यहां पर इसके लिए तो coefficient of x square क्या है यहां पर coefficient of x square 1 है जो की positive है अगर पर देखें यहां पर यह दो conditions अपन क्या बोल सकते हैं coefficient of x square positive है और discriminative है यह quantity क्या होगा always positive हो जाएगा ठीक है positive मतलब क्या आ गया यह आपने लास greater than 0 ठीक है बट less than infinity यहीं होगा अगर greater than 0 है तो मतलब obviously इसकी maximum value infinity होगी अब अगर मैं इसका reciprocal लो ठीक है अब अगर मैं इसका reciprocal लो तो reciprocal में quantity क्या हो जागी reciprocal ले लो तो 1 upon x square plus 2x plus 7 अब reciprocal में maturity के लिए क्या होता है इनक्लुटी का लार direction होता है वो change हो जाता है ठीक है इनक्लुटी का direction होता है change हो जाता तो यह जागा 1 upon infinity यह इधर हो जागा वन अपन 0 इसका reciprocal होगा और इनक्लुटी का चेंज होगा तो 1 upon 0 basically किसको अप्रोच करेगा इन्फिनिटी को तो यह इन्फिनिटी से लेस होगा यह quantity 1 upon x square plus 2x plus 7 और 1 upon infinity किसको अप्रोच करेगा 0 को अब इसमें मैं 6 से multiply करें हो तो 6 क्या है positive value है 6 से अगर मैं multiply करें तो यह जगा 6 upon यह value आजगा 6 upon कि आजएगा यहां पर x square plus 2x plus 7 अब 6 को अगर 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 मैं मैंनस से multiply कर दो यहां पर तो मैंनस से multiply करने के बाद आपन एक प्रोपर्टिक जानते हैं कि वह जो होता है इनुक्लिट का डारेक्शन चेंज होता है तो यहां पर इसकी value होगे तो बेसिकलि अपने पास जो एक्सप्रेशन आगया आगया मैनस सिक पॉन माइनस सिक क्या गया यह एक्स स्क्वाइर प्लस टू एक्स प्लस स्वाइन इज लेस्ट जी रोगे और इधर यह क्या गया गया ग्रीटर दन तो ठीक है अगर मैं इसमें 1 एड करूं तो 1 अगर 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 करें तो यह आजएगा माइनस 6 अपों यह क्या आगे x स्क्वाइर प्लस 2 एक्स प्लस 7 वन अपन एड कर रहें तो प्लस में 1 आजएगा यहां पर और इधर आजएगा इसकी वैल्यू एप्रोच गरें तो जो quantity है उसकी value क्या होगी यह जो एक्सप्रेशन ही है किसको बिलोंग करेगा minus infinity to one को और दोनों जगा क्या हो जाएगा ओपन हो जगा यही इसकी value आई है minus infinity to one अगर मैं answer देखू तो minus infinity to one यहां पर अगर अगर अपन देखे तो कोई भी answer यहां पर नहीं है अपने को क्या पता था यहां पर अपने इस expression की बात कर तो denominator क्या था always greater than 0 था अब मैं numerator को यहां पर solve करता हूँ ठीक है numerator के आपने पास numerator x square plus two x plus one यह यहां पर इसका numerator है ठीक है अगर मैं इसका coefficient of x square दखो यहां पर coefficient of x square क्या है 1 है जो की positive है और गर मैं इसका discriminant देखतो discriminant क्या जगा बी square minus 4 इसी तो minus 4 into 1 into 1 यह आगया 4 minus 4 इसकी value क्या आगे 0 हो अगर discriminant 0 है तो यह quantity क्या होगे यह quantity हो जाएगे अपने बस greater than equal to 0 ठीक है अब अगर अगर आपन देखे तो numerator में क्या है positive value और denominator भी positive है तो इसका ratio क्या होगा always positive होगा और यह 0 को भी approach करेगा जब इसकी value 0 होगी तो basically अगर मैं final answer की बात करें यहां पर यह answer क्या है यह proper total answer नहीं है क्योंकि total answer अपन यहां पर यह जो condition आ रहा है इसका भी अपन intersection लेंगे तो इसमें थोड़ा से change क्या जागा अपने पस अगर पन देखे तो numerator क्या था अपने पस नुमेटर भी always positive और denominator भी always positive तो overall ratio तो positive भी रहना है इसमें change क्या यहां पर यह 0 to 1 आ जागा basically अपना answer ठीक है क्योंकि यहां से अगर पन देखे तो numerator quantity positive और दो positive quantity का अगर पन देखे रेशियो क्या होता है positive भी होता ठीक है और इसकी value zero भी होगी जब numerator के value zero approach करेगी ठीक है तो इस केस में इसका value zero भी हो जाएगा तो अपना answer क्या जागा यहां पर option c is the right answer ठीक है यहां पर अपना answer हो जाएगा